इस मैला ने गाई से ही कर ली शादी वज़ा जानकर सब लोग हैरान रहे गए। दुनिया में ऐसे भी बहुत लोग है जो आज भी पुनर जलों पर विश्वास रखते हैं। लोग मानते हैं कि मरने के बाद इंसान किसी ना किसी रूप में धर्ती पर जलन लेता है। समबोडिया के एक मैला को भी ऐसा ही लगता है। इसी चकर में मैला ने एक ऐसा कदम उटाया जो आजकल बहुत चर्चा का विशय बन चुका है। बता दू कि इस मैला ने एक गाई को अपना मरा हुआ पती मानकर उससे शादी कर ली है। आपको ये बात सुनकर थोड़ा अज अच्छाई वीडियो को बीना स्किप किये पूरा देखिये वजह जानकर आप भी पूरी तरह हैरान रहे जाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस भाई का भी नाम जान लो। हाई दोस्तो दिस इस सिदार्थ वेलकम टू माई चानल सीट का चानल। आपको इस दोटो कि शादी काफी सुर्कियों में आ गई है मैला का मानना है कि उसके स्वर्गवासी पति यहाय के रूप में पुनेर जन्म ले लिया है। बता दू कि लोग मैला के इसके कदम पर काफी हैकी मैला का मानना है कि गाई की सब्हेंबी विशेश्चता एक उसके मरे हुए पती की तरह है अपने इस अनोकी शादी की वज़े से कमबोडिया के क्रांती प्रांट में रहने वाले ये 74 साल की मैला अपने एरिया में कापी मशूर हो गई है बता दू कि इस मैला का नाम कीम हांग है रिपोर्ट्स के मुताबित जब गाए पैदा हुई थी तब मैला के और चेरा चाटती थी तो कई बर मैला के मुँपर कीज भी करती थी मैला का मानना है कि गाए उसे वैसे प्यार करती है जैसे उसके पती करते थे मैला को इस गाए में अपने मरे हुए पती का चेरा दिखाए देता है गाए के अपने प्रतिस्त नहा देखकर कीम हैंग समझ ग करते हैं कि उनके पिता ने अब गाय के रूप में जलम लिया है इसलिए महिला के बेटे भी गाय की खूप सेवा करते हैं महिला गाय को अपना पती समझ कर उससे प्यार करती है और तो और उसके साथ सोती भी है महिला के घर ये गाय उसके कमरे में ही रहती है सिर्फ यही नहीं उसने गाय को अपने पती की तकिया और बेट भी दिया है जो उसने अपने कमरे में रखा है साथी मैला ने अपने बच्चों से कई दिया है कि उसके मरने के बाद वो गाय को अपने पीता की तरह प्यार करे और वो उसे वही इज़त दे जब मरने से पहले वो अपने पीता को देते थे गाई को कभी ना बेचे और उसे अच्छे से खाना खिलाए इसके अलावा जब गाई की मोत हो जाए तो वे लोग इनसान की तरह उसका अंतिम संस्कार करे दोस्तों कुछ भी हो लेकिन गाई के प्रती इतना स्नेह और लगाओ आजकल बहुत कम देखने को मिलता है I hope यह informative वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक करना और साथी चानल को भी सब्सक्राइब कर देना मेरे ऐसे ही बेतरिन और रोचक वीडियो के लिए आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके बाकी वीडियो को एक बार जरूर देख लीजिए आप मुझे से इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी जूर सकते हैं लिंक भाई में दी गई है जल्दी से मुझे से कनेक्ट हो जाईए तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे कुछ नए और इंट्रेस्टिंग जानकारी के साथ तब तक धन्यवाद